सो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने परिवार Chhota Trader में। तो दोस्तों हर रोज की तरह आज भी हम यहाँ पे nifty 50 एंड bank nifty की कंप्लीट डिटेल में टेक्निकल एनालिसिस वीडियो आप सभी के सामने लाए हुए हैं, जो कि कल यानी कि मंडे के लिए होने वाली है। दोस्तों यहाँ पे आप सभी को डेली बेसिस पे निफ्टी, bank nifty या फिर फिन निफ्टी में अगर आप ऑप्शन ट्रेडर हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं तो डेली बेसिस पे एनालिसिस वीडियो के साथ साथ आप सभी को तमाम सारी लर्निंग कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए अब हम बात करते हैं टॉपिक की। टॉपिक की बात ये करते हैं, देखिए bank nifty अभी 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हमने ओपन करके रखा हुआ है। यहाँ पे सीधा हम डिटेल में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आप सभी के साथ डिस्कस करना चाहते हैं। अगर वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, ध्यान से सुनिएगा। और ये पॉइंट ये है कि सबसे पहला पॉइंट है कि मैं किसी से कोई भी पैसा किसी भी प्रकार का नहीं लेता हूँ। नोट कर लीजिएगा, दिमाग में बसा लीजिए। अगर मेरे नाम से कोई भी आप सभी से किसी भी प्रकार का कोई पैसा मांगता है तो उसे पैसे नहीं देने हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप सभी के लिए प्रोवाइड कराता हूँ। मुझे आपका प्यार आशीर्वाद ऐसे ही बना रहे, बस ईश्वर मुझे जो दे रहा है बहुत दे रहा है, ठीक है। मैं किसी से कोई भी पैसा ना तो ले रहा हूं और ना ही इन फ्यूचर लूंगा। मेरे नाम पे अगर आप सभी कोई को कोई इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे कैसे भी किसी भी प्रकार का कोई मैसेज या कॉल करता है तो वो एकदम फ्रॉड होगा, ठीक है। अगर आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, यानी कि मेरा लर्निंग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। उस लिंक के थ्रू आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक पे क्लिक करेंगे, सीधा हमारे ओरिजिनल टेलीग्राम चैनल पर पहुंच जाएंगे। अदरवाइज ऐसे अगर टेलीग्राम पे सर्च करके जाएंगे तो वहां पर तमाम सारे फेक चैनल्स मेरे नाम से बने हुए हैं, तो वहां पे आप नहीं समझ पाएंगे कि कौन सा ओरिजिनल है कौन सा डुप्लीकेट है, ठीक है। तो ओरिजिनल चैनल ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। बाकी दूसरा पॉइंट मैं आपको बताऊंगा वीडियो के बीच में, बने रहिएगा। डिस्क्लेमर आप सभी लोगों ने रीड ही कर लिया होगा, नीचे चल रहा है वो भी रीड कर लीजिएगा, देन उसके बाद में वीडियो को आगे देखिएगा, क्योंकि सेबी की गाइडलाइंस के मुताबिक मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, मैं आपका फाइनेंशियल एडवाइजर नहीं हूँ और ना ही सेबी रजिस्टर्ड हूँ। चलिए यहाँ पे 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हम देख रहे हैं कि सितंबर फर्स्ट सितंबर के लिए मैंने जो एनालिसिस वीडियो में आप सभी को बताया था, ये जो दो रेंज बताई हुई थी, इस इस रेंज में मार्केट फ्लैट रह सकती है या फिर इस रेंज में मार्केट ओपनिंग करा सकती है, तो किस तरह से हमें अप साइड में या फिर कॉल साइड कॉल साइड में या फिर पुट साइड में एंट्री लेनी थी, कैसे क्या करना था, ये सारी चीज़ें हमने आप सभी को बताया था कि अगर 44,120 का लेवल ब्रेक करती है तो ऊपर के साथ में हमें 44,400 के आसपास का लेवल देखने को मिलेगा। देन इसके बाद में 100 पॉइंट का और मुझे देखने को मिलेगा ऊपर साइड का लेवल। सेम यही चीज़ नीचे के लिए बताया था 43,880 के नीचे अगर क्लोजिंग देती है कोई भी कैंडल या फिर सस्टेन रहती है तो 43,750 का और नीचे की साइड में 43,730 का ये लेवल आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि मार्केट ओपनिंग कराती है, इस रेंज को ब्रेक करती है, ये वाली कैंडल 15 मिनट की एक कैंडल क्लोज करती है और हम जो है यहाँ पे अगर हम चाहते हैं तो कॉल साइड में एंट्री कर सकते थे। लेकिन मैंने बताया कि सारी चीज़ें लर्निंग पर्पज के लिए होती है, तो मैं किसी भी प्रकार की बाइंग एंड सेलिंग की रिकमेंडेशन के लिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ। ये चीज़ आप सभी को समझ लेनी चाहिए। वीडियो आज देखिए, जो लेवल बता रहा हूँ लेवल्स को कल ऑब्जर्व कीजिए, देखिए, सीखिए, देन उसके बाद में आप सभी लोग कोई भी निर्णय ले सकते हैं। चलिए अब चार्ट को थोड़ा सा छोटा करते हैं क्योंकि कल के बारे में भी हमें कुछ जानना है। मार्केट अगर गैप अप कराती है, कैसे कराती है, कहाँ कराती है, ये सारी चीज़ें समझेंगे पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे। आप सभी लोग भी अपने चार्ट पे या फिर कुछ इस तरीके से इस वाले हाई को और ये वाला जो हमारा हाई दिख रहा है, देखिए ये वाला हाई हायर पॉइंट और ये वाला हायर पॉइंट हमें दोनों कनेक्ट कर लेने हैं एक ट्रेंड लाइन के बराबर में, क्योंकि उम्मीद जताई जा सकती है कि मार्केट कल थोड़ा सा गैप अप हो सकती है। ठीक है, तो अगर गैप अप होती है और इस ट्रेंड लाइन के आसपास मिलती है, यानी कि अगर ट्रेंड लाइन के आसपास में आती है तो 44,600 के आसपास का लेवल मुझे दिखेगा, जो कि एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस लेवल का काम करेगा। ठीक है, और ये 44,600 का जो लेवल है इसके आसपास में अगर हम देखते हैं तो यहाँ से यहाँ से अगर हम देखते हैं तो ऊपर से जो गिरावट करी हुई है, ऊपर से यहाँ से गिरावट करी हुई है नीचे की साइड में, आ, ये लेवल पाँच सौ चौरासी, हाँ 10-15 पॉइंट का बफर है, इसलिए मैंने राउंड फिगर में यहाँ पे 44,600 का लेवल बताया हुआ है। 78% का भी रिट्रेसमेंट लेवल मुझे यहाँ पे दिख रहा है। तो अगर हम यहाँ से आ, क्या करने वाले हैं, अगर हमने पुट होल्ड करके रखा हुआ है मान के चलो, तो हम क्या क्या करेंगे इस स्ट्रेटजी के मुताबिक, इस स्ट्रेटजी के मुताबिक मुझे फिर करना क्या होगा कि अगर 600 के नीचे मार्केट रहती है, यानी कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर नहीं जाती है, सस्टेन नहीं रहती है, तो हम पुट में थोड़ा सा प्रॉफिट हमें बन सकता है। लेकिन अगर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ ट्रेड करने लगती है तो फिर हमें नेक्स्ट टारगेट के लिए रेडी होना चाहिए। और वो नेक्स्ट टारगेट कौन से होने वाले हैं, यहाँ पे मैं आप सभी को थोड़ा सा बताने का प्रयास करता हूँ, जो कि हॉरिजॉन्टल लाइन की मदद से मैं यहाँ पे फाइंड करता हूँ लेवल। और ये लेवल जो अभी हाई लगा हुआ है 800 के आसपास में है, तो हमें 800 का एक लेवल देखने को मिल सकता है। इसको थोड़ा सा हम क्या करते हैं, पतला कर देते हैं। आप सभी लोग नोट कर लीजिएगा। ये ट्रेंड लाइन यानी कि 44,620 के आसपास का लेवल ब्रेकआउट करता है, सस्टेन करता है, तो 44,800 का लेवल। देन इसके बाद में अगर ऊपर की तरफ जाती है तो फिर 44,950, इसके बाद जाती है तो 45,050 के आसपास। इस तरह से हम जो है टारगेट ले सकते हैं कॉल साइड में। ठीक है, अगर भारी बुलिश हो गई तो मार्केट फिर forty five thousand sorry forty five thousand four hundred fifty यानी तीन चार सौ पॉइंट्स फिर ऊपर जा सकती है। लेकिन ये अभी दो रेजिस्टेंस मुझे ऊपर की साइड में देखने को मिलेंगे, 44,950 और 45,050 का ये रेजिस्टेंस मिलेगा, तो इसे इग्नोर मत कीजिएगा। ठीक है, अगर मार्केट जो है यहीं से नीचे की तरफ आने लगती है तो फिर मुझे कौन से टारगेट या स्टॉप लॉस लेने चाहिए। देखिए ये जो लेवल है 44,400 का, ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसके बीच में मुझे एक साइकोलॉजिकल लेवल मिल रहा है, वो मिल रहा है 44,500 का। तो अगर 460 से सॉरी 44,600 से हम पुट साइड में बने हुए हैं तो एक 50 या 40 पॉइंट्स के स्टॉप लॉस के साथ जो है हम पहला टारगेट ले सकते हैं 44,500 का। देन इसके बाद में नीचे आती है 44,400, 400 का टारगेट इस तरह से ले सकते हैं। ये चीज़ क्लियर हो गई। चलिए अब हम नेक्स्ट टारगेट की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो सबसे पहले यहाँ से हम लगाते हैं फिर रिट्रेसमेंट का लेवल ये, और उसके बाद में देख लेते हैं कि हमें कहाँ से मिल रहा है। तो ठीक है, मैं ये 50% का लेवल ले लेता हूँ एक सौ, दो सौ के आसपास, ठीक है। ये मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ इस तरह से और इस चीज़ को मैं ले आता हूँ यहाँ पे। अब ये चीज़ हो गई लेवल हमारे, हाँ नोट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे अगर इनकेस मार्केट 44,400 के नीचे ट्रेड करती है तो क्रमशः 44,200 और 43,980 कह सकते हैं या फिर 44,000 के आसपास कह सकते हैं। 10 20 30 पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। फिर से मैं बताना चाहूंगा कि अगर मार्केट 43,980 के नीचे सस्टेन करती है तो 43,750 के लेवल के आसपास आ सकती है। तो दोस्तों ये रही bank nifty की कंप्लीट डिटेल में एनालिसिस जो कि मैंने आप सभी को बताया। कितना समझ में आई मुझे नहीं पता है, लेकिन जो कुछ भी समझ में आया हो आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं। ना समझ में आया हो, क्या नहीं समझ में आया, ये चीज़ अगर डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे तो वो चीज़ भी मैं आगे इंप्रूव करने का प्रयास करूंगा। दोस्तों एक इंपॉर्टेंट पॉइंट जो मैं आप सभी से डिस्कस ये करना चाह रहा हूं कि अगर मैं निस्वार्थ भाव से आप सभी के साथ जुड़ा हुआ हूं तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब तो कर ही सकते हैं। अगर नए हैं तो सब्सक्राइब किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दिया, अगर दोनों कर लिए हैं तो प्लीज शेयर भी कर दीजिएगा अपने उन दोस्तों में जो शेयर मार्केट से रिलेटेड है। अदरवाइज कोई बात नहीं, आप सभी ऐसे ही प्यार आशीर्वाद बनाए रहो और वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखे, देखते रहें। धीरे धीरे, हाँ एक दिन में ना समझ में आएगी तो एक दिन जरूर समझ में आएगी। ये इसी उम्मीद के साथ दोस्तों मिलेंगे अभी nifty 50 की भी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Take care, bye bye, I love you.